नमस्कार दोस्तों कैसो आप सब मेरा नहीं विजय कुमार और आप देख रहे हैं कॉमिक्स पिठारा चैनल को दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो या भी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में इसका कभर प्रिष्ट कुछ इस तरह का है जंगल के जलात को बिया का रुमांचक कोमिक भिसिसांग लकडियों का जंगल जहां मनमानी चलती है कुरू नर्भकची उत्पाती जंगली मनमानी करते हैं पोचर्स मनमानी करते हैं इन मनमानियों के कारण निर्दोस जंगली संकट में पड़ते हैं और मनमानियों से जुजने वाला भेडिया जुजने के लिए हर वक्त त्यार रहता है बचाओ जंगल में मनमानी नहीं चलेगी मनमानी जारी थी ठक हाथी सुड में दवा कर जंगली का कचुमर बना देने वाला था बच्चाओ जंगली के उमीद जिस पर ठीकी थी वह आखिर आही गया था जो पहले जंगल का जलाद था लेकिन फिर जलाद कोवी के रुप में उसके सरीर से निकल गया था सांथ गजराज सांथ हो जाओ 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 आहा बेरिया की अंकुसी चोटों से हाथी और भी कूपित हो गया था ये उसे कुचल डालेगा बेरिया देवता उसे रोको इसे रोकने से पहले तुमारे प्रान इससे बचाने ज़्यादा जरूरी है और मैं अपनी इस कोशिस में असफल नहीं होँगा ये अपनी टकर से इस पेंड को भी गिरा देगा अरे ये ब्रिश तो ओ हिनिया देवता वो देखो देख रहा हूँ ये तो खुद गिर रहा है इसके अलावा कुछ और भी है नीचे उतरो हाथी के भूमी पर धेर होते ही दोनों ब्रिश से नीचे उतराएं ये तो मर गया और ओह ये क्या इस ब्रिश के चारों और कई पसुख के कंकाल पड़े हैं इनमें मानो कंकाल भी सामिल हैं ऐसा द्रिश से तो मैंने आस तक नहीं देखा और अब इनमें इस हाथी का कंकाल भी सामिल हो जाएगा अद्वित द्रिश से है मुझे इस पर यकिन नहीं होता यहां से चलो भिणिया देवता यह जगा ठीक नहीं हो सकती ठरो मुझे देखने दो हाती आकरमक कैसे हो गया और यहां आकर हाती अपने आप कैसे धेर हो गया इसकी पीट पर यह काटे देखो हाती के सरीर के इस अस्तान पर काटे कैसे लगें ये काटे किसी सस्तर से इस पर फेक कर मारे गए हो सकते हैं ये तुम्हारे पीछे इसी वज़ा से पड़ा होगा तुम वहां क्या कर रहे थे मैं तो लकडी काट रहा था यहां का वातवरन भी रहस्य से भरा है यहां बिखरे पड़े कंकालों का क्या रहस्य है जंगल में जब किसी की मौत हो जाती है तो सहरो की तरह जंगली भी अपने अपने परंप्रागत तरीके से उसका अंतिम संसकार करते है फुजो बाबा भेनिया तो अभी तक नहीं आया क्या अंतिम संसकार के किरियाएं अरम कर दी जाए क्योंकि सूर्य तेजी से अस्थ हो रहा है और सूर्य आस्थ के बाद चितान नहीं जलाई जा सकती पुजो की अन्मती मिलते ही किरियाय अरम हो गई सरदार कलिम्पो की मिर्तु का सुच्रा तो भेणिया को भिजवा दिया गया था बाबा फिर भेणिया भी तक पहुँचा क्यों नहीं सायद पहुचने वाला हो मेणिया को आने में अभी देर थी मगर इसे बिल्कुल नहीं चट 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 चिता को अगनी दे दी गई इस वर सरदार कलिम्पो की आत्मा को सांती दे चट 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 चटर चटर और तुम सब को भी क्योंकि जड तुम्हें जिन्दा नहीं छोड़ेगा ओ गोड ये जड जड क्या बला है जड जिन्दा हो गई इसको मैं थोड़ा चोटा करके आपको दिखा देता हूं कुछ इस तरह का है इसका पिक्चर अरे इसके चीक खुल से निकली गैस ने चिता की आग बुझा दी ये गैस ज़रूर करबन डायक्साइड गैस होनी चाहिए क्योंकि पेंड पोदे ऑक्सीजन ग्रान करने के पाद इसी गैस का भी सर्जन करते हैं तुने ठीक पहचाना लड़की और अब चारो और करबन डायक्साइड गैस फैला कर इस गैस से मैं तुम सब का भी दम घोड़ दूँगा अपनी सांस लोग रोक लो जैन फूजे ने उसे रोकनी की सुरुवात की मगर मेरा फेका भाला इसके सरीर में ठीक ऐसे ही जा धसा जैसे मैंने उसे किसी ब्रिश पर फेक कर मारा हो ये मामली भाले मेरा कुछ नहीं विगार सकते हैं ऐसे तो ये यहां तभाई फैला देगा बाबा हम भी कब तक सांस रोक पाएंगे मेरी सांस तो तूटने वाली है मेरे रहते अगर किसी की सांस तूटेगी तो वो ये सैतान होगा ओ इसका सरीर तो कास्ट का बना परतीत होता है भेडिया और तेरा हाड मांस का बना सरीर इसका कुछ नहीं विगार सकता लेकिन मैं अपने कास्ट नाकुनों से तेरे सरीर के पढखचे उड़ा सकता हूँ भेडिया का समुच्चा सडीर जमिन से आ लगा यहां मेरा भी दम घुट रहा है इसके गाल चिदे से निकली विसेली वायू का असर यहां तक फैला है मागर मैं तुझे जहां फैकूंगा वहां जाकर तुब विसेली वायू के परभाव से मुक्त हो जाएगा धार ओफ यह अजीबो गरीबो प्रानी आया कहां से है धम भेडिया भेडिया तुम ठीक तो हो ना मैं ठीक हो जेन मगर यह सेतान जो भी है अब ठीक नहीं रहेगा अरे इस अस्तान पर जड़ की गैस का विसेला परभाव नहीं है यहां मुझे स्वक्ष वायू मिल रही है मगर जड़ के कारण तो यहां बिसेली वाईयो ही फैली होनी चाहिए इसका कारण मेरी समझ में आ रहा है इसके दो चिक होल्स में से एक बाया ऑक्सीजन ग्रहन करने वाला है दूसरा दाया कर्वन एक्साइट छोड़ने वाला है इसलिए इसके दाया और की वाईयो बिसेली होती जा रही है और बाया और की आयो में भरपूर मात्रा में अक्सीजन होने के कारण इस और की वाईयो स्वक्ष है हमें बाया और रहने की चेस्टा करनी होगी भेडिया कास्ट को कुलहारी से काटा जा सकता है लेकिन जिन लोगों का दम बिसहली गयस से घुट रहा है पहले उन तक ताजी वायों पहुशाना अवस्थ है उसके लिए मुझे जड़ की दिशा परवर्तित करनी होगी मैं इसके सामने से होकर इसके दाएं हाथ की तरफ जाकर इस पर आकरमन करता हूँ मैरे आकरमन का जवाब देने के लिए जब ये मेरी और घुमेगा तो इसका बायागाल चिदर जहां से ये जीवन दाएं वायों को खीच रहा है उन लोगों की और हो जाएगा जो इसके दाएं गाल चिदर के विसहले परवाब में आ चुके हैं इस परकार उन लोगों को स्वक्ष वायू मिल जाएगी और उन पर मड़ाता मौत का खत्रा स्वेम इसी के कारण दूर हो जाएगा जड़ पर उस और से वार करके भेणियाने बिल्कुल सही चाल चली है लेकिन इसे खत्म करने के लिए मुझे इस पर कुलारी के कितने वार करने होंगे यूँके मेरे परतेक परहार पर इसके सरीर से ब्रिश की चाल की तरह थोड़ी बहुत छीलन ही उतरती है ओह ये भूमी से पानी खीच कर सस्त्र की तरफ पानी का परहार मुझ पर कर रहा है जड़िये काम असानी से कर सकता है तुम मेरे सरीर को बार बार खुरच रहा है पहले तुझे ही खत्म कर देता हूँ ठवड हूजो बाबा अगर ये कास्ट का बना है तो इसे आरा मसीन पर काटा जा सकता है मगर आरा मसीन को यहां कैसे लाएंगे या इसे वहां तक कैसे ले जाएंगे उसने भेंडिया को अपने कान में निकली सखा से जकर लिया है भेंडिया जड़ से जूज रहा है मैं जड़ के असर से जूजती हूँ लेकिन तुम आग लेकर उसके पास जाओगी तो वो दाएगाल चिद्र की कर्बंड एक्साइट अवाईउ से उसे बुझा देगा ऐसा नहीं होगा क्योंकि ये चिंगारी है मैं इसके बाएचीक होल को दिखाऊंगी जो अपने ब्रिच गून के कारण वातावरन से अक्सीजन खीच रहा है अक्सीजन अत्यन जोलन सील होती है अब इसके बाएचीक होल से यतनी भी अक्सीजन कर्बंड एक्साइट बनाने के लिए इसे मिल रही है उसे आग जला देगी इस कारण इसके दाएचीक होल से अब कर्बंड एक्साइट का निकलना भी बंद हो जाएगा लेकिन अभी भी ये अपने आप में काफी सक्तिसाली है और यहां भारी तभाई मचा सकता है इसे पूरी तरह खत्म करना जरूरी है इसे पूरी तरह खत्म करने का एक ही तरीका मेरी समझ में आ रहा है और वो है इसकी जड़े काटना अगर ये जड़ है तो जड़ को पोसित होने के लिए सभी पोसक यो आवसेक्तत जमीन से ही मिलते हैं मैं इसके जड़े काट कर इसका संपर्ग जमीन से ही काट देता हूँ कटाक अब इसको काट पाना मेरे लिए मुश्किल नहीं होगा अब इसकी मौच जड़ा दूर नहीं है कुलारी के उस बार में भेडिया ने जैसे अपने समझ सक्ती भर दी थी अब तू होगा लकड़ी के तरह ही दोपाड कटाक ये गिर रहा है धम सुक्र है इस मुसीवत से छुटकारा मिल गया लेकिन ये था कौन अचानक कहां से आ गया ये देखो ये देखो गड़ा ये यहां से जमिन फोड़कर बाहर निकला है हाँ बाहर आते ही इसने चिता बुझा दी थी मैं फिर से इसे अगनी देता हूँ चिता का नाम सुनकर चौक क्यों रहे हो भेड़िया चिता का नाम सुनकर नहीं चौक रहूँ मैं कुछ और सोच रहा हूँ क्यूंकि अभी थोड़ी देर पहले ही मेरा पाला एक बिचितर इस्तिती में से पढ़ा था उसमें जो बात परमुक थी वो थी काटे और वो चमतकारी बिसाल ब्रिक्च भेड़िया ने उस ब्रिक्च की बिसे में बताया यहां भी चीता और ज़ड़ नामक एक खौपनाक प्रानी यह सब लकड़ी से संबंदित वस्तुएं हैं वहां वो लकड़ारा लकड़ी काटने गया था तो किसी ने काटो के परहार से हाथी को उतेजित करके उसे मारने की चेस्टा की यहां चीता जलाने की कोशिश को बिफल करने आगया जड़ यह काम काटियू के अलावा अन्य किसी का नहीं हो सकता कौन काटिये आज तक उन्हें किसी ने नहीं देखा जंगल में केवल इनकी दंद कथा प्रचली थे और वो भी एक नहीं कहीं दंद कथाओं के मुताबिक काठिये अस्थम के जंगल में ही कहीं रहते हैं एक मन्यता तो ये भी है कि काठिये काठिये सब्तुक मनाने 20 वर्षों में एक मर जंगल में परकट होते हैं और फिर बिर्चों में बदल जाते हैं सब्तुक क्या कोई उत्सव है कुछ लोगों का कहना है इकाठिये जंगल में रह रहे हजारों कभीले में से एक कबीले में अपनी पहचान छिपा कर रहते हैं और सब्तुक मनाते हैं सब्तुक के रूप में ये लोग बिर्च से समवाद करते हैं उनका मनना है कि उनके पुर्वज की आत्माएं बिर्च योँं पेंट पॉधे में वास करती है और वे वे ही ब्रिचों को जीवन देती हैं उन्हीं की बदोलत ब्रिच फलते फूलते हैं और काठियों के लिए प्रानवायों विसर्चित करते हैं काठियों का ब्रिचों से रिस्ता वैसे ही है जैसा परिवार के किसी सदस्ते के परिवार से होता है वे उनके साथ खेलते हैं, अपने सुखदुख बाड़ते हैं ये लोग बीचे से बाते करना जानते हैं बोड़े या ठूड हो चुके बीचों को काटने से फुर्ब उनकी इजाज़त लेते हैं काट दो, मुझे मुक्ती दो ब्रिच जब फल देते हैं, तो ये उसकी पूजा करते हैं काच, टाउ, कोच, डाई, कच, कचाटू, कोची, कोची, काटियों की, गोची, गोची जब ब्रिच समय पर फल ये उस्ति ना दे, तो उसकी जम कर पिटाई की जाती है इनकी पिटाई से भी ब्रिच भी घबरा जाते हैं, अगर तुरत चमा ना मांगे, तो इसे काट कर उसके टुकड़े-टुकड़े कर देते हैं माफी, चमा या उनमें होल बना देते हैं, जिससे ब्रिच का पोशन रुख जाता है, और उसकी मिर्तु हो जाती है चमा मांगने के बाद, वो ब्रिच जल्दी ही फल देने का वादा करता है कास्ट का परियोग काटिये अपना अधिकार समझते हैं ब्रिचु यह उन पेड़ पोधे बेलो से कोई मानो या पसु खिलवाद करे या दोने के लिए उन्हें काटे, यह उन्हें बरदास नहीं होता यह उन्हें भयानक सजा देते हैं, उफ, उनके रक्तों से बिच्चे को सीचते हैं कुष्ट, लताएं, पेड़ पोधे, इनका आदेस मानते हैं संसार में जहां भी लकड़ी की एक छोटी सी फास भी होगी, तो वो उनका आदेस नहीं डाल सकती यह कास्ट तंत्र के माहिर हैं भेडिया, फिर तो एक तरह से यह जंगल परेयावरान धर्ती यहों मनावता है के रक्षक हुएं जरूर हुएं, मगर लकड़ी सदियों से मानों की अवसकता बनी हुई है, अगर लकड़ी लेने पर यह हिंसकता दिखाते हैं, तो वो नियावचित नहीं है क्या चीता जानाना अनुचित है? लकड़ीयों के भीना यह कैसे संबह होगा? जिस ब्रिच को तुमने देखा, साइद वो एक हजार वर्स पुराना तरपन ब्रिच है, जो हजारों वर्सों तक भी हरे भरे रहते हैं ऐसे ब्रिच काठियों के लिए पुजन्य ब्रिच होते हैं, सवाल ये भी है, सवाल ये भी तूटता है कि ब्रिच के नीचे तो हम भी गए थे, लेकिन हमें कुछ नहीं हुआ, जबकि वहां हमने मानों के कंकाल भी देखे थे जंगल का नीचे में, जो खाया जाता है, वो कंकाल के रुप में रह जाता है, खाये जाने वाले भी बहुत हैं, और खाने वाला भी इस वक्त खाये जाने वाला था वो जंगली भैसा और खाने वाले थे खुकार भेढिए मगर इस्तीतिया बदल भी जाती है ब्रोक ब्रोक सिकार काबू में ना आए तो खाने वालों को अपनी जाने बचाना भी मुस्किल हो जाता है ब्रोक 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 उफ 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 जंगल में ताकत का बोलवाला है काजों की तरह दुम दवाकर कहां भागे जा रहे हो धामडो मुझे संदे हो रहा है कि तुम मेरी भेंडिया फोजो या गीदरों की फोज हटो मेरे आगे से उफ धाण दुम का परियोग मखिया उड़ाने के लिए किया जाता है नाक काटने के लिए नहीं मगर दुम दमा कर भाग कर तुमने कोभी की नाक कटा दी कमबगतो अब मुझे अपनी नाक फिर से जोड़नी पड़ेगी धाण उफ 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 और यहां से जाना मत कमबगतो मैं यह भैसा अभी तुम्हें खाने के लिए ला कर दूँगा अपने एक साथी को गिरते देख बाकी भैसों ने अपने दिशा परवर्टित कर दी तुही छका रहा था ना मेरी भेड़िया फोच को को भी आगे बढ़ा अब मैं तुझे अपने भेड़िया फोच को खाने दूँगा थारो इन्हें हाथ मत लगाना इसे हाथ के क्यों ना लगाऊं क्योंकि इसे हमने मारा है अपने देवता काठू पर हम इसकी बली देंगे बली की सारी तैयारी पुर्ण हो चुकी है देवता जंगल का देवता तो मैं हूँ हमारे देवता काठू है अब तुम चुपचा पीछे को सरक लो वारना तुमारी सेहत के लिए अच्छा ना होगा वो ये देखो हमारा काठ मला इसकी गर्दन में धसा है इसी से ये बहोस ह हो गया है चुपचा भैसे को हमारे हवाले कर दो ये भैसा तुमारे हवाले कर दिया तो मेरी नाक मेरी भेड़िया पहुच के सामने और भी कर जाएगी तुमारे हवाले को भी करेगा मौत बली का समय हो रहा है हमारे पास लड़ने का समय नहीं है अगर तुझे लड़ना है तो तू लड़ सखा से सखाए उस ब्रीच इत्रा कृती के रूप में ब्रीच के तने से नीचे उतर आई तेरे रक्त से इस ब्रीच की जड़ों को सीचूंगा तेरे पास बांदे के लिए सखाए है तो मेरे पास इन नाखुनों को काटने के लिए ये तेज नाखुन कटा कट इस बार मैं तुझे हाथ हिलाने के भी इजाज़त नहीं दूँगा ताकत का परियोग करने के लिए हाथ की नहीं ताकत की ही जरुवत होती है यह देख, कडाक धार, तो अब दिखा अपनी ताकत सखा फिलाल कोवी पर भाड़ी पर रहा था अब तू अपनी ताकत नहीं दिखा पाएगा कोवी की पीट्की और घुसी वह ननीसी सखा इसका मिक्स को यह पर खत्म करते हैं इसके आगी कहानी हम पढ़ेंगे इसके पाट 2 में तो मिलते हैं इसके पाट 2 में तब तै के लिए और को मिक्स अगा आपको अच्छी लगी हो तो इस वीदियो को लाइक कर देना अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना